देखी कॉंग्रिस की कमान भले ही राहूल गांधी की हाथ में ना हो लेकिन पार्टी पर उनका असर किसी से छिपा भी नहीं है कॉंग्रिस की अब तक की पूरी रन्नीती राहूल के इर्ध गिर्ध ही खूंती रही अब ऐसे में राहूल का चिनाव मैदान से बाहर रहना कॉंग्रिस के एलेक्शिन और एक्क्वेशन बिगार सकता है अब सवाल ऐसा है कि कॉंग्रिस के पास आखिर विकल्प क्या है क्या कॉंग्रेस राहूल की कमी दूर करने के लिए प्रियंका को मैदान में उतारेगी प्रियंका गांधी कॉंग्रेस की महासचीव जरूर है लेकिन उन्होंने अभी तक कोई चिनाव नहीं लड़ा है अब ऐसे में सवाल ये है कि अगर राहूल की सीट पर उप्चुनाव होता है तो क्या वाइनाच प्रियंका के लिए चुनावी लॉंचिंग पैड बनने वाला है दोपहर दो बचकर साथ मिनट पर जैसे ही राहूल गांधी को अयोग ये ठहराने वाला लोगसभा सेक्रिटेरिट का ये नोटिफिकेशन सर्क्यूलेट हुआ उसके ठीक 20 मिनट बाद राहूल की बहन और कॉंगरिस की महासचिफ प्रियंका गांधी वाडरागा ये ट्वीट सुर्ख्या बनने लगा प्रियंका गांधी ने नीरव मोदी, मेहुल चोकसी और ललित मोदी का नाम लिया घोटालों का जिक्र किया और लिखा सवाल बीजेपी से था, लेकिन इस एक सवाल से प्रियंका गांधी ने कॉंगरिस पार्टी के अंदर बड़ा मेसेज देने की कोशिश की मेसेज ये कि कॉंगरिस पार्टी अब पहले से और ज्यादा मजबूत है और यही वज़ा है कि आम तोर पर शब्दों की मर्यादा रखने वाली प्रेंका गांधी के तेवर तल्ख दिखे अंदाज बेहदा करामक था, बकायद अप्ये मोदी को टाक करते हुए लिखा आप मेरे परिवार को परिवारवादी कहते हैं, जान लीजिए इस परिवार ने भारत के लोगतंत्र को अपने खून से सीचा, जिसे आप खत्म करने में लगे हैं इस परिवार ने भारत की जनता की आवाज बुलंद की और पुश्टों से सच्चाई की लड़ाई लड़ी हमारी रगों में जो खून दोड़ता है उसकी एक खासियत है आप जैसे कायर, सत्ता लोभी तारशाह के सामने कभी नहीं जुका और कभी नहीं जुकेगा आप कुछ भी कर लिजिए मोधी जी क्या-क्या नहीं बोले सुन्या गानी जी को राहू घानी जी को सदन में उन्हों ने बोरा की चन लोग आज कि जवर्ला नेरों सब्सक्राइब लगाने को विशर्मा कि राहुल जाने को दर्नेवाने कि हम लड़ते रहेंगे पुरा पार्टी उनके साथ खड़ा है और हर जगे हम मोहिन सुरू के रहेंगे कॉंग्रिस पार्टी और प्रियांका गान्धी की बॉखलाहट एक तरफ है लेकिस सवाल गान्धी परिवार के सियासी भविश्यका है राहुल जब संसद में आक्टिव नहीं रहेंगे तो फिर उनके बदले गान्धी परिवार का प्रतिनिध्य तो कौन करेगा क्या अब प्रियांका गान्धी लोग सभचुनाव की तयारी करेंगी? क्या राहुल वाली सीट पर प्रियांका गान्धी उपचुनाव लड़ेंगी? सबसे बड़ा सवाल क्या 2024 का चुनाव अब प्रियांका गान्धी वर्सिस नरेंद्र मोधी होने वाला है? जब तक इन सवालों का जवाब मिल पाता बीजेपी ने राहूल वाले एपिसोड पर ऐसा शिगूफा छोड़ा जिससे कॉंग्रेस गफलत में पढ़ गई कि ये सुनियो जित शड्यंत्र सोची समझी साजिश कॉंग्रेस में किसने रची राहूल जी आपको समझना पड़े हैं क्या एक भी सही राय देने वाला कॉंग्रेस में नहीं बचा मिला या जान बूझ कर गलत रास्ते पर डाला गया ये छुटकारा कौन पाना चाहता था श्री राहूल गांधी हम सब जानते हैं ने निडर्ता से बार-बार संसत के अंदर और संसत के बाहर अपने विचार रखे हैं वो आज उसकी कीमत चुका रहे हैं क्योंकि उनके सबाल उनके वक्तवियर अच्छे नहीं लगते उन लोगों को जिनोंने वो गलतियां किये हैं जिसके बारे में विवरन करते हैं श्री राहूल गांधी है कॉंग्रेस पार्टी राहूल के डिफेंस में पूरी ताकत लगा रही है लेकिन ये बात सही है कि अब वाइनार्ट की सीट पर भी सियासर गर्मा चुकी है खबर है कि अब चुनाव आयोग वाइनार्ट सीट पर उपचुनाव कराने को लेकर विचार कर रहा है शायद इसलिए भी प्रेंका की आक्टिवनेस किसी बड़े मेसिज का इशारा दे रही है राहूल गांधी पर फैसला आने के फौरन बाद उनकी मा सोनिया गांधी राहूल के घर पहुची और काफी देर तक उनसे मुलाकात की इस मीटिंग में सोनिया और राहूल के बीच क्या बात हुई इसे लेकर डीटेस सामने नहीं आई लेकिन इतना जरूर है कि राहूल की भारत जोड़ो यात्रा के बाद से सोनिया अब राजनीती में उस तरह सक्रिये नहीं दिख रही जैसे पहले दिखती रही ऐसा लगता है कि अब वो प्रियंका और राहूल के भरोसे हैं और इसकी तस्दीक उनका वो बयान भी करता है जो कुछ दिन पहले उन्होंने कॉंग्रेस के रायपूर अधिवेशन में दिया था in 2004 and 2009 along with the ABLE leadership of Dr. Manmohan Sinji gave me personal satisfaction but what gratifies me most is that my innings could conclude with the भारत जो रोयार है हालाकि इस बयान के बाद कॉंग्रेस नेताओं की तरफ से clarification आया था कि सोनिया गांधी ने retirement वाली कोई बात नहीं की मगर कॉंग्रेस पार्टी में message float होने लगा कि 2023 के चुनाफ में सोनिया की जगा प्रियंका गांधी राय बरेली का गर संभाल सकती है मगर अब जिस तरह के हालात बने हैं उससे तो लगता है कि प्रियंका को full-fledged तोर पर राय बरी जाने से पहले वाय नाद में stop-gap arrangement के तोर पर जाना पर सकता है जैसे ही घड़ी का काटा दो बहर ढाई पर आए बपीता जी का दिल सास बहु साजिश के लिए मचल जाए और ये हैं इनकी बहु पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरिट शो फ्री टाइम पे आउन इनकी तरह आप भी देगे अपना फेवरिट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए ABP लाइव एप अपने स्मार्ट टीवी पर ABP News आपको रखे आगे